हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग फिज़िक्स का सेकंड चैप्टर जो कि N T P C C B two के लिए बहुत सी बी टी टू के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, वो पढ़ेंगे। चैप्टर का नाम है मैकेनिक्स, जो कि फिज़िक्स का एक टॉपिक है, ठीक है। चलिए तो सबसे पहले मैं बता देता हूँ कुछ टर्म्स के बारे में, जैसे कि डिस्टेंस क्या होता है। डिस्टेंस जो है वो एक स्केलर क्वांटिटी है, ठीक है, और इसका मान जो है, इसका वैल्यू जो है हमेशा जो है वो पॉजिटिव होता है, ठीक है। नेक्स्ट डिस्प्लेसमेंट। डिस्प्लेसमेंट जो है वो एक सदिश राशि है, यानी कि ये जो है एक वेक्टर क्वांटिटी है, जिसका जो वैल्यू जो है वो पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है और ज़ीरो भी हो सकता है, ठीक है। डिपेंड करता है कि वो किस डायरेक्शन में ले जाया गया है, ठीक है। अगर मान लीजिए किसी पर्टिकुलर पॉइंट से हम लोग डिस्टेंस शुरू करते हैं, मतलब कि ट्रैवल शुरू करते हैं और फिर घूम फिर करके फिर उसी पॉइंट पर आ जाते हैं, तो इसका जो डिस्प्लेसमेंट जो होगा वो ज़ीरो हो जाएगा। क्यों ज़ीरो हो जाएगा? क्योंकि डिस्प्लेसमेंट जो है वो इनिशियल पोजीशन और फाइनल पोजीशन पर डिपेंड रहता है। हमारा इनिशियल पोजीशन भी वहीं पर है और फाइनल पोजीशन भी वहीं पर है, तो डिस्प्लेसमेंट जो है वो ज़ीरो होता है, ठीक है। नेक्स्ट जो है वो स्पीड है। स्पीड जो होता है वो एक अदिश राशि है, यानी कि स्केलर क्वांटिटी है, ठीक है। इसका जो फॉर्मूला होता है वो speed is equal to distance by time होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, तो स्पीड जो है वो एक बता ही दिया मैंने कि ये एक अदिश राशि है, स्केलर क्वांटिटी है। इसका जो एसआई यूनिट होता है वो मीटर पर सेकेंड होता है, ठीक है। नेक्स्ट है इसका जो वीमा होती है, वीमा, वीमाएँ जो मैंने बता देता हूँ आप लोगों को क्या होता है ये वीमा। स्पीड का वीमा जो होता है वो L T to the power minus one होता है। वीमा कैसे निकाल सकते हैं हम लोग? तो जैसे, जैसे कि speed is equal to distance by time होता है। डिस्टेंस जो होता है वो लेंथ होता है, लेंथ के लिए हम लोग एल यूज़ करते हैं और टाइम के लिए जो है वो टी यूज़ करते हैं। तो speed is equal to distance by time यानी कि एल बाई टी, तो L T to the power minus one या फिर एल बाई टी जो है वो स्पीड का जो है वो वीमा हो जाएगा। नेक्स्ट क्या है, तो वेग यानी कि वेलोसिटी। वेलोसिटी जो है वो एक वेक्टर क्वांटिटी है, ठीक है, और इसका भी वैल्यू जो है वो हो सकता है क्या, पॉजिटिव, निगेटिव या फिर ज़ीरो भी हो सकता है, ठीक है। तो जिस तरीके से वेलोसिटी स्पीड का जो क्वांटिटी मीटर पर सेकंड था, वैसे ही जो है वेलोसिटी का भी मीटर एसआई यूनिट जो हो जाएगा वो मीटर पर सेकंड हो जाएगा, ठीक है। <clears throat> Next है एक्सीलरेशन। एक्सीलरेशन क्या होता है, तो एक्सीलरेशन जो है वो velocity by time, velocity by time को हम लोग एक्सीलरेशन बोलते हैं, ठीक है। या फिर final velocity minus initial velocity by time को हम लोग जो है वो एक्सीलरेशन बोल सकते हैं, ठीक है। एक्सीलरेशन जो होता है वो एक सदिश राशि है, यानी कि एक वेक्टर क्वांटिटी है, ठीक है। इसका एसआई यूनिट जो होता है वो मीटर पर सेकंड स्क्वायर होता है, मीटर पर सेकंड स्क्वायर होता है, ठीक है। इसकी जो वीमा हो जाएगी वो क्या हो जाएगी, तो मीटर यानी कि डिस्टेंस, डिस्टेंस यानी कि एल और बाई टाइम स्क्वायर होता है, यानी कि <clears throat> L T to the power L T to the power minus two, ये इसकी विमा हो जाएगी, ठीक है। वो एक्सेलरेशन की विमा क्या हो जाएगी, L two T to the power minus two, ठीक है। नेक्स्ट क्या है कि देखिए कुछ कुछ जो है वो फार्मूलाज हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है। पहला जो है वो v is equal to U plus A T है, दूसरा जो है वो s is equal to U T plus half A T square है, और तीसरा जो है वो v square minus U square is equal to two A S है। अब मैं बताता हूँ कि v क्या है, u क्या है, a क्या है, t क्या है और s क्या है। तो v जो है वो फाइनल वेलोसिटी होता है, u जो है वो इनिशियल वेलोसिटी होता है, a जो है वो एक्सेलरेशन होता है, t time होता है और s जो है वो डिस्प्लेसमेंट होता है, ठीक है। ये तीन फॉर्मूले जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, इनको ज़रूर आप याद कीजिएगा, ठीक है। जनरली इससे एक क्वेश्चन न्यूमेरिकल जो है वो आ जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, वृत्तीय गति या फिर सर्कुलर मोशन। सर्कुलर मोशन क्या होता है, तो देखिए कि जो सर्कुलर मोशन जो होता है, कोई भी चीज़ अगर हम लोग स्ट्रेट वे में मूव करें, स्ट्रेट में कोई चीज़ अगर मूव कर रहा है तो उसका ज़रूरी नहीं कि एक्सेलरेशन चेंज हो, लेकिन सर्कुलर मोशन में जो है हर एक पॉइंट पर जो है उस ऑब्जेक्ट का जो सर्कुलर मोशन में है उस ऑब्जेक्ट का एक्सेलरेशन हर एक पॉइंट पर जो है वो चेंज होते रहता है, ठीक है। तो ऐसे मोशन जो सर्कुलर मतलब कि सर्कुलर पाथ में मूव कर रहे हैं उनको हम लोग सर्कुलर मोशन बोलते हैं, और सर्कुलर मोशन का एक्सेलरेशन जो है वो हर एक पॉइंट पर जो है वो चेंज होते रहता है, ठीक है। यानी कि हम लोग बोल सकते हैं कि सर्कुलर मोशन में जो है वो हर एक पॉइंट पर जो है एक्सीलरेशन जो है वो रहता है और एक्सीलरेशन हमेशा जो है वो चेंज होते रहता है, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, कोणीय विस्थापन, जिसको हम लोग इंग्लिश में बोलते हैं एंगुलर डिस्प्लेसमेंट। तो कोणीय विस्थापन क्या होता है, तो कोणीय विस्थापन जो है एक सदिश राशि है, यानी कि वेक्टर क्वांटिटी है, ठीक है। कोणीय विस्थापन का मात्रक यानी कोणीय विस्थापन का जो यूनिट होता है वो रेडियन होता है। बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन जनरली आते हैं कि what is the SI unit of angular angular displacement, तो आप लोग बोल सकते हैं वो रेडियन होता है, ठीक है। अब कोणीय विस्थापन में ना ही मास होता है, ना ही इसमें डिस्टेंस होता है, ना ही टाइम होता है, इसलिए इसका जो वीमा होगा वो क्या हो जाएगा, m to the power zero, L to the power zero और टी टू the power zero, ठीक है। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। नेक्स्ट है कोणीय वेग यानी कि एंगुलर वेलोसिटी। और एंगुलर वेलोसिटी को जनरली जो है ओमेगा से डिनोट किया जाता है, ओमेगा से, जो ओमेगा जो है वो जनरली डब्लू की तरह लिखा दिखता है वो, ठीक है। तो एंगुलर वेलोसिटी को हम लोग जो है ओमेगा से डिनोट करते हैं और एंगुलर वेलोसिटी जो है वो एक वेक्टर क्वांटिटी है, सदिश राशि है, ठीक है। कोणीय वेग का जो एसआई यूनिट जो होता है वो रेडियन पर सेकंड होता है। क्या होता है, रेडियन पर सेकंड होता है, ठीक है। और इसका जो वीमा होता है वो T to the power minus one होता है, ठीक है, T to the power minus one होता है। और ओमेगा का जो एक फार्मूला जो होता है जिससे हम लोग निकाल सकते हैं एंगुलर वेलोसिटी का वैल्यू, तो omega is equal to two pi into N होता है, या फिर अगर हम लोग इनको रेखीय वेग और एंगुलर वेलोसिटी में, यानी रेखीय वेग और कोणीय वेग में एक रिलेशन स्टैब्लिश करें, ठीक है, तो इसका फार्मूला होता है रेखीय वेग इज़ इक्वल टू वृत्त की त्रिज्या, जिस सर्कुलर पाथ में वो ऑब्जेक्ट मूव कर रहा है उसका जो रेडियस है वो इनटू कोणीय वेग, यानी कि v is equal to R into omega, v is equal to R into omega. बहुत ही इंपॉर्टेंट ये फार्मूला है, इनको भी याद कर लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट है फोर्स। फोर्स क्या होता है? तो फोर्स जो है किसी भी ऑब्जेक्ट को अगर हम लोग पुल कर रहे हैं या पुश कर रहे हैं तो उसको हम लोग फोर्स बोलते हैं, ठीक है। फोर्स जो है एक वेक्टर क्वांटिटी है, सदिश राशि है, ठीक है। और इसका एसआई यूनिट जो होता है वो न्यूटन होता है, या फिर kilogram metre per second square, kilogram metre per second square या फिर न्यूटन जो है इसका एसआई यूनिट होता है। <clears throat> अब देखिए हम लोग पढ़ेंगे मशीन के बारे में। सिंपल मशीन जो है वो क्या होता है। तो कोई भी ऐसा ऑब्जेक्ट, कोई भी ऐसा टूल जिनसे हमारा काम आसान हो जाए, टाइम कम लगे, एनर्जी कम लगाना पड़े, तो वैसे टूल्स को हम लोग सिंपल मशीन बोलते हैं, ठीक है। सिंपल मशीन में जो है वो तीन पार्ट होते हैं। एक को बोलते हैं लोग lever, sorry sorry simple machine में तीन पार्ट होते हैं। एक को बोलते हैं लोग फलक्रम बोलते हैं, दूसरे को बोलते हैं एफर्ट, और फिर क्या बोलते हैं तीसरे को, तीसरे को बोलते हैं हम लोग लोड बोलते हैं। फलक्रम क्या होता है? तो किसी भी मान लीजिए कोई सिंपल मशीन है, जैसे कैंची ले लीजिए, तो किसी एक पर्टिकुलर पॉइंट पर जो है कैंची का जो दो धार जो है वो एक पॉइंट पर जो है वो जुड़ा रहता है। कैंची दो भाग से बना हुआ है ना, जो मूव करता है, ठीक है। तो एक पॉइंट पर जहाँ से जुड़ा रहता है उस पॉइंट को हम लोग फलक्रम बोलते हैं, ठीक है। और जहाँ से हम लोग अपने हाथों से कैंची को दबाते हैं उस पॉइंट को हम लोग बोलते हैं एफर्ट बोलते हैं, ठीक है। यानी कि जो फोर्स हम लोग लगाते हैं उसको एफर्ट बोलते हैं, ठीक है। और अगर जिस चीज़ को हम लोग काट रहे हैं, ठीक है, मान लीजिए किसी कपड़े को हम लोग काट रहे हैं, तो वो कपड़े को, कपड़े के भाग को जो है, मतलब कि जहाँ पर कैंची कट रहा है, किसी किसी चीज़ को काट रहा है कैंची, तो वैसे वो भाग को जो है हम लोग जो है लोड बोलते हैं। यानी कि जो फोर्स जो है वो लोड है, ठीक है। जो एफर्ट हम लोग लगा रहे हैं वो एफर्ट हो गया। और तीसरा जिस पॉइंट पर वो कैंची का जो दो भाग जो है जुड़ा हुआ है उसको हम लोग बोलते हैं फलक्रम बोलते हैं, ठीक है। अब देखिए सिंपल मशीन जो होता है या फिर लीवर जो होता है वो तीन प्रकार के होते हैं, ठीक है। प्रथम श्रेणी का लीवर, दूसरे द्वितीय श्रेणी का लीवर और तृतीय श्रेणी का लीवर। क्वेश्चन इससे एक टॉपिक, इससे एक क्वेश्चन जरूर आता है कि बताइए कि ये मशीन जो है वो प्रथम श्रेणी का मशीन लीवर है या सेकंड श्रेणी का लीवर है या तीसरे श्रेणी का लीवर है। तो क्या है ये प्रथम श्रेणी का लीवर? तो ऐसे लीवर ऐसे लीवर जिनमें जो फलक्रम जो होता है वो लोड और एफर्ट के बीच में होता है, ऐसे लीवर जिनका जो फलक्रम जो होता है वो लोड और एफर्ट के बीच में होता है, वैसे लीवर को हम लोग प्रथम श्रेणी का लीवर या प्रथम श्रेणी का उत्तोलक जो है वो बोलते हैं, ठीक है। अब इनका एग्जाम्पल हो जाएगा कैंची। सबसे पहला एग्जाम्पल कैंची हो जाएगा, क्योंकि जो कैंची में जो जिस पॉइंट पर, जिस पॉइंट पर कैंची का दो भाग जुड़ा होता है वो बीच में होता है, और जो एफर्ट लगाते हैं हम लोग वो किनारे होता है एक साइड में, और जो लोड जो रहता है वो भी एक सिरे पर होता है, ठीक है। तो कैंची जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, प्रथम श्रेणी का लीवर या प्रथम श्रेणी का उत्तोलक हो जाएगा, ठीक है। और एग्जाम्पल हैंडपम्प, हैंडपम्प जो है उसमें भी जो है पॉइंट जो है वो यानी फलक्रम जो है वो बीच में होता है, और लोड और एफर्ट जो है वो दोनों अलग-अलग मतलब एक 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 सिरे पर होती हैं, ठीक है। तो झूला, झूला भी जो हो जाए, सीसॉ, सीसॉ जो होता है वो भी जो होता है वो एक प्रथम श्रेणी का उत्तोलक है, क्योंकि एक पॉइंट पर सीसॉ का जो हॉरिजॉन्टल जो हॉरिजॉन्टल भाग जो है सीसॉ का वो बीच में जो है वो एक पॉइंट के अकॉर्डिंग जो है मूव करता है, एक पॉइंट के अनुसार ही मूव करता है, ठीक है। एक पॉइंट पर वो ज्वाइंट रहता है और उसके जो दो सिरे जो है उस पर जो है एक सिरे पर जो है वो लोड रहता है और दूसरे सिरे पर जो है एफर्ट हम लोग लगाते हैं, तब जाकर सीसॉ जो है ऊपर नीचे ऊपर नीचे होता है, ठीक है। यानी कि सीसॉ, हैंडपंप, फिर कैंची और सड़सी जिनको हम लोग बोलते हैं सिरासी ही बोलते हैं, वो जो है प्रथम श्रेणी का लीवर है। द्वितीय श्रेणी का जो उत्तोलक है उसमें क्या होता है, तो इसमें जो जो लोड जो होता है लोड वो जो है वो बीच में होता है फलक्रम और एफर्ट के, ठीक है। फलक्रम और एफर्ट के बीच में अगर लोड हो तो उसको हम लोग द्वितीय श्रेणी का उत्तोलक बोलते हैं। एग्जाम्पल क्या हो जाएगा, <clears throat> example हो जाएगा, एग्जाम्पल हो जाएगा नींबू निचोड़ने की मशीन, या फिर एक पहिया वाला गाड़ी, या फिर सरोता। नींबू निचोड़, जैसे एग्जाम्पल देख लीजिए नींबू निचोड़ने की मशीन। नींबू निचोड़ने की मशीन में क्या होता है कि नींबू जो है वो हम लोग बीच में रखते हैं, यानी कि वो लोड हो गया, ठीक है। और अपने फिंगर से जो है एक किनारे पर हम लोग जो है एफर्ट लगाते हैं, और वो नींबू निचोड़ने की मशीन जो होती है वो एक सिरे पर जो है वो ज्वाइंट रहता है। नींबू निचोड़ने की मशीन जो है वो दो भाग में होती है, तो उसका जो दोनों भाग जो है वो एक सिरे पर जो है वो अटैच्ड रहता है और दूसरे सिरे पर जो है हम लोग एफर्ट लगाते हैं और बीच में जो है वो लोड रहता है, ठीक है। यानी कि जिस भी मशीन में, जिस भी लीवर में जो है, जिस भी तोल उत्तोलक में जो है अगर लोड जो है वो फलक्रम और एफर्ट के बीच में हो तो ऐसे लीवर को हम लोग सेकंड श्रेणी के लीवर का लीवर बोलते हैं, सेकंड श्रेणी का लीवर इनको बोलते हैं हम लोग, ठीक है। नेक्स्ट है तृतीय श्रेणी का लीवर। तृतीय श्रेणी का लीवर जो है वो लीवर जिसमें एफर्ट जो है वो बीच में होता है, लोड और लोड और फलक्रम जो है वो किनारे किनारे पे होते हैं, ठीक है। तो उनको हम लोग बोलते हैं थर्ड श्रेणी का लीवर या थर्ड श्रेणी का उत्तोलक बोलते हैं, ठीक है। एग्जाम्पल क्या हो जाएगा इसका, तो मनुष्य का हाथ या फिर स्टेपलर। स्टेपलर में क्या होता है कि हम लोग जो है वो बीच में जो है, बीच से पकड़कर, मतलब स्टेपलर को जो है बीच से पकड़कर जो है एफर्ट लगाते हैं, ठीक है। और उसके एक किनारे पर जो है पिन जो है वो जिसको हम लोग लोड बोल सकते हैं, वो पेज में या कॉपी में या बुक में जो भी जहाँ पे हम लगाना चाहते हैं वो लग जाता है। और स्टेपलर का एक सिरा जो है वो ज्वाइंट रहता है, ठीक है, एक सिरा जो है वो मूवेबल मूवेबल पार्ट रहता है, ठीक है। यानी कि किसी भी लीवर या उत्तोलक में जब एफर्ट जो है वो बीच में लग रहा हो और उसका एक सिरा पर लोड हो और एक सिरे पर जो है वो क्या हो, फलक्रम हो, तो वैसे हम लोग लीवर को जो है थर्ड श्रेणी का लीवर बोलते हैं, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये। इससे एक क्वेश्चन जो आता ही है, आपको एग्जांपल दे दिया जाएगा, बताइए कि स्टेपलर जो है वो कौन से श्रेणी का उत्तोलक है, ठीक है। तो आपको अगर पता होगा कि ये जो है स्टेपलर में जो है वो एफर्ट जो है वो बीच में लगता है और एक सिरे पर लोड रहता है और एक सिरे पर जो है फलक्रम रहता है, तो हम लोग बता सकते हैं कि ये थर्ड श्रेणी का लीवर है, ठीक है। तो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये।